दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पर। IBPS PO PRE में एक क्वेश्चन आपका SI CI based आ रहा है। उस क्वेश्चन का लेवल कैसा है, क्या क्या डेटा दिया गया है और लोगों को कहां पर प्रॉब्लम हुई, तो वो चीज़ें मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ caselet di के बारे में। ये आपका जो है, ये जो अक्टूबर तेरह चौदह अक्टूबर के एग्जाम से इसमें ये पूछा जा चुका है। तो सबसे पहले क्वेश्चन किस तरीके से दिया था, इसमें लिखा था Aman invested rupees thirty thousand in a scheme which gives twenty percent compound interest for two years. मतलब अमन जो है तीस हजार रुपए इन्वेस्ट करता है किसी स्कीम में, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है ट्वेंटी परसेंट कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है, और टू ईयर की बात कही गई है। तो यहाँ पर आप ये देख लो कि उसका प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, तीस हजार रुपए है, और टाइम ड्यूरेशन कितनी है, दो साल है, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, ट्वेंटी परसेंट। तो अगर आप यहाँ पर सीआई निकालते हो तो सीआई कैसे निकलेगा, इस तीस हजार का बीस परसेंट पहले आपको निकालना होगा। तीस हजार का बीस परसेंट कैसे निकलेगा, दो जीरो। अब जैसे सिंपल से अगर मैं आपको बताऊं तीस हजार है और इसका बीस परसेंट निकालो तो आप यही तो करोगे। तो ये जो परसेंट है इससे आपके दो जीरो ये वाले खत्म हो गए, तीन सौ इंटू बीस ये आपका कितना आ गया, छह हजार। तो पहले साल का छह हजार, ठीक है, दूसरे साल का भी यही रहेगा। अब इस पर आपका फिर से बीस परसेंट इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है, वो कितना लगेगा, छह हजार का बीस परसेंट निकालोगे ये आ जाएगा आपका बारह सौ, ठीक है। और टोटल अगर मैं इंटरेस्ट की बात करूं सीआई की तो वो कितना हो जाएगा, इन तीनों वैल्यूज को जोड़ लो, छह और छह बारह हजार और एक तेरह हजार, ये होगा तेरह हजार दो सौ। अगर मैं टोटल अमाउंट की बात करूं कि उसको कितना अमाउंट मिलता है, तो प्रिंसिपल अमाउंट तो तीस हजार उसका था, प्लस तेरह हजार दो सौ और मिले, तो आप ये देखो उसका टोटल अमाउंट उसका कितना हो गया, उसका अमाउंट हो गया तीस और तेरह हजार दो सौ, ये हो गया तैतालीस हजार दो सौ, ठीक है। अब उसके बाद कहानी क्या है, ही बॉट अ बाइक, उसने एक बाइक खरीद ली, कितने की, बत्तीस हजार रुपए की। तो इस डेटा को यहां पर हम यूज करते हैं। फिर उसने क्या किया, तैतालीस हजार दो सौ इस अमाउंट में से बत्तीस हजार रुपए की एक बाइक खरीद ली, ठीक है। अब आप ये देखो उसके पास रिमेनिंग कितना बचा, रिमेनिंग देखो तैतालीस हजार दो सौ माइनस बत्तीस हजार मतलब ग्यारह हजार दो सौ, उसके पास इतना अमाउंट फिर से बच गया, ठीक है। फिर यहां पर क्या हुआ है, उसने यहां पर यह कहा गया है कि फ्रॉम रिमेनिंग मनी, जो रिमेनिंग अमाउंट है उससे उसने दो घड़ियां खरीदी हैं जिसमें डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू है, ठीक है। इक्वल प्राइसिंग, डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू इक्वल प्राइसिंग के, ठीक है। ये क्वेश्चन मेमोरी बेस्ड फॉर्म्ड है। अब अगर इसमें ये पूछ लिया जाए कि जो रिमेनिंग अमाउंट बचा, सपोज करो अगर क्वेश्चन थोड़ा सा और अच्छा बनता तो उसमें कहता है कि इसमें ट्वेंटी परसेंट उसने जाकर कहीं पर निवेश कर दिया, कहीं पर इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है। रिमेनिंग अमाउंट जो बचा उसका उसने हाफ कर दिया, ठीक है, ऐसा भी हो सकता था। लेकिन यहां पर जो क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि जो रिमेनिंग अमाउंट ग्यारह दो सौ बना है, इसमें इक्वल अमाउंट में डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू में उसने इन्वेस्टमेंट कर दिया घड़ी खरीदने में, तो ग्यारह हजार दो सौ, इसका मतलब छप्पन सौ यहां पर इन्वेस्ट हुए, छप्पन सौ यहां पर इन्वेस्ट हुए। फिर उसने क्या किया कि जो घड़ी है डब्ल्यू वन को 10 परसेंट प्रॉफिट के साथ और डब्ल्यू टू को 20 परसेंट प्रॉफिट के साथ बेच दिया। ही सोल्ड। तो देखो 10 परसेंट प्रॉफिट, इसका मतलब इसका 10 परसेंट निकालेंगे तो डायरेक्टली आप इसमें 1.1 से मल्टीप्लाई कर दो। देखो 10 परसेंट निकालोगे फिर छप्पन सौ में ऐड करोगे, इससे बेटर क्या होगा कि आप डायरेक्टली 110 परसेंट निकाल दो, इसका अमाउंट आपको मिल जाएगा। तो मैं डायरेक्टली 1.1 से मल्टीप्लाई करके इसका टोटल अमाउंट पता चल जाएगा। तो देखो एक जीरो आपका दशमलव से हट जाएगा, तो एक जीरो केवल यहाँ पर रहेगा, ग्यारह इंटू छः छियासठ, छः बचा पचपन और छः इकसठ। अब आप अगर यहाँ पर इंटरेस्ट देखोगे टेन परसेंट कितना होगा, ये आपका आया है पाँच सौ साठ रुपए का इंटरेस्ट, ठीक है। तभी तो छप्पन सौ प्लस पाँच सौ साठ कितने हो रहे हैं, इकसठ सौ साठ। यहाँ पर क्या है, डब्ल्यू टू को ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट पर, तो ये कितना हो जाएगा, वन पॉइंट टू से यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दो, तो इस बॉक्स में कितनी वैल्यू आ जाएगी, बारह इंटू छः बहत्तर और बारह इंटू पाँच साठ और छः सड़सठ, सिक्सटी सेवन। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे पाँच सौ साठ दस परसेंट होगा और बीस परसेंट कितना हो जाएगा, पाँच सौ साठ इंटू टू, मतलब कि ये ग्यारह सौ बीस रुपए का इंटरेस्ट उसको यहाँ पर मिला है, ठीक है। मतलब प्रॉफिट यहाँ पर मैं कहूँगा, मतलब 560 का प्रॉफिट यहाँ पर उसने लिया, छप्पन सौ की घड़ी उसने इकसठ सौ, छह हजार एक सौ साठ में बेच दी, छप्पन सौ की घड़ी बीस परसेंट प्रॉफिट पर बेची ग्यारह सौ बीस में, तो यहाँ पर ये छह हजार सात सौ बीस, तो ग्यारह सौ बीस का प्रॉफिट यहाँ पर, पाँच सौ साठ रुपए का प्रॉफिट यहाँ पर, ठीक है। ये डेटा पूरा क्वेश्चन का हो गया। अब क्वेश्चन आपसे कैसा पूछ रहा है वो देख लो। जैसे देखो पहला क्वेश्चन क्या है, इसमें लिखा Aman invested money which he get from the profit of two watches in the scheme. तो अभी हमने देखा कि दो वॉचेस जिसमें उसने स्कीम में जो लगाया उससे उसको प्रॉफिट कितना मिला, एक पर 560 मिला, दूसरे पर 1120 मिला। तो यहाँ पर पहली पर उसको 560 मिला था, 1120 दूसरी पर मिला। तो उसने इतना पैसा क्या किया, इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है, जो उसको प्रॉफिट के तौर पर मिला। इन्वेस्ट कहाँ किया, लिखा है कि which gives 10% simple interest. तो ये अमाउंट उसको क्या देता है, 10% सिंपल इंटरेस्ट देता है, ठीक है। फाइव इयर्स में टाइम क्या है, फाइव इयर्स। तो आपसे पूछा क्या है, then what is the interest he earn from the scheme. तो इंटरेस्ट आपसे पूछा है कितना उसने इस स्कीम में अर्न किया, ठीक है। तो आप ये देखो 560 प्लस 1120 इस अमाउंट को उसने लगा दिया 10% सिंपल इंटरेस्ट के तौर पर पांच साल के लिए। तो सीधी सी बात क्या करोगे, एस आई बराबर P R T by hundred, यही तो आप करोगे। तो प्रिंसिपल इन दोनों को अगर हम ऐड कर देंगे तो ये अमाउंट को उसने लगाया 10% की रेट से एस आई पर, तो ये कितना हो जाएगा, इन दोनों को जोड़ दो, ये आपका हो जाएगा सोलह सौ अस्सी, वन सिक्स एट जीरो, ठीक है। पाँच सौ साठ प्लस ग्यारह सौ बीस, ये आपका हो गया सोलह सौ अस्सी इंटू रेट कितना है टेन परसेंट, ठीक है, टेन बाई हंड्रेड इंटू ये क्या इतना है, पाँच साल ये आपका है, ठीक है। बोलते ना P R T by hundred करते हैं, रेट परसेंट है तो ये आर बाई हंड्रेड इसके साथ यूज होता है, तो ये अलग से फिर से मत इंटू हंड्रेड करना, ठीक है, टेन बाई हंड्रेड हो गया, इतना हो गया। अब देखो क्या क्या वैल्यूज यहाँ पर कटने वाली हैं, दो जीरो ये हैं तो दो जीरो ये खत्म हो गए, क्या बचा, पाँच इंटू एक इंटू एक सौ अड़सठ, तो 168 सिक्सटी एट इंटू फाइव कर दोगे तो यहाँ पर कितना मिल जाएगा? 840, सोलह पंचे अस्सी, आठ पंचे चालीस, आठ सौ चालीस जो है ये उसने यहाँ पर अर्न किया, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन इस फॉर्मेट में बन रहा था। ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, एग्जैक्टली हो सकता है थोड़ा बहुत चेंज हो, लेकिन अगर आपने ये वाली मेन कैलकुलेशन क्या है, ये लाइन का कोड अगर आपने ये कर लिया तो फिर कितना भी घुमाएगा आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर ही लोगे, ठीक है। एक और क्वेश्चन है, इसमें लिखा है अगर प्राइस ऑफ बाइक जो है वो डेप्रिसिएट हो रहा है दस परसेंट हर एक वर्ष, तो पूछा है then what will be the price of the bike after three years. आपके क्वेश्चन में लिखा है कि बत्तीस हजार रुपए की उसने बाइक खरीदी, तो यहाँ पर मुझे ये पता है बाइक का रेट हो गया बत्तीस हजार रुपए, ये हर एक साल डेप्रिसिएट कर रहा है, किससे? टेन परसेंट से, ठीक है। तो ऑब्वियसली कितना हो जाएगा, टेन परसेंट डेप्रिसिएट कर रहा है तो नाइन्टी परसेंट, तो क्या लिखेंगे नाइन्टी बाई हंड्रेड, ठीक है, नब्बे बटे सौ। इस कैलकुलेशन को ऐसे यूज करेंगे। अभी प्रेजेंट अगर मैं बात करूं कितना है, बत्तीस हजार है, पहले साल कितना घटेगा, नब्बे बटे सौ, ये आएगा दस परसेंट डेप्रिसिएट हुआ, फिर इस पर फिर से दस परसेंट डेप्रिसिएट होगा, नाइन्टी बाई हंड्रेड करोगे, ठीक है, फिर क्या करोगे इंटू नाइन्टी बाई हंड्रेड, ये आपकी कैलकुलेशन बचेगी। सारी कैलकुलेशन सीधी सीधी है। देखो नीचे कितने जीरो हैं, दो दो चार दो छः, छः जीरो नीचे खत्म करने आपको, एक दो तीन ये खत्म कर दिए, चार पाँच छः ये खत्म हो गया। कैलकुलेशन कितनी बचेगी, ये कितना बचा आपका, थ्री टू बत्तीस into nine into nine into nine eighty one, ठीक है। तो देखो बत्तीस इंटू नौ अगर आप इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना आ जाएगा, अगर मैं बत्तीस इंटू दस करता हूँ तीन सौ बीस आता है, तीन सौ बीस में से बत्तीस हटा दो, दो सौ अट्ठासी बचेगा, two double eight into eighty one. अब इसकी टेबल आसान है, इक्यासी की अगर मैं आठ बार पढ़ूंगा, इक्यासी इंटू आठ ये कितना हुआ छः सौ अड़तालीस, तो छः सौ अड़तालीस का कितना आएगा, आठ आएगा, यहाँ पर बचा आपका चौंसठ। अब देखो इक्यासी इंटू आठ फिर से छः सौ अड़तालीस हुआ, छः सौ अड़तालीस प्लस चौंसठ जोड़ोगे कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा सात सौ बारह, सात सौ बारह के दो बचे इकहत्तर यहाँ पर हो गया, इक्यासी इंटू दो ये कितना हुआ वन सिक्सटी टू, एक सौ बासठ, तो एक सौ बासठ अगर आप इसमें जोड़ते हो दो और एक तीन और सात और छः तेरह, तेरह के तीन और एक और एक दो, दो सौ तैंतीस ही आया, तो टू डबल थ्री यहाँ पर आ गया। आपसे पूछा क्या है, तीन साल बाद कितना डेप्रिसिएट होकर रह जाएगा। डेप्रिसिएट का मतलब होता है घटना किसी चीज का, जैसे आपने देखा ना मशीनरी पर डेप्रिसिएशन चार्जेस लगते हैं, तो मशीन क्या है कंज्यूम हो जाती है, ठीक है। तो वैसे ही बाइक भी है तो इसका भी इधर उधर का अंजा पंजा ढीला होता जाएगा, टायर घिसेगा और भी चीजें होंगी, तो इस वजह से ये चीज डेप्रिसिएट कर रही है। तो तीन साल बाद तेईस हजार तीन सौ अट्ठाईस रुपए इसकी वैल्यू रह जाएगी, जो इनिशियल प्राइस कितना था बत्तीस हजार, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ऐसा क्वेश्चन पूछा गया, मुझे नहीं लगता कि इस क्वेश्चन में लोगों को कैलकुलेशन के हिसाब से प्रॉब्लम हुई होगी, जिसने ये वाली कैलकुलेशन कर ली होगी उसका क्वेश्चन आसानी से बन गया होगा। थोड़ा सा कुछ लोगों ने क्वेश्चन जो है मैंने देखा है कि उन्होंने कुछ और बताया, उन्होंने क्या कहा, कुछ फ्रेंड्स ने जो क्वेश्चन मुझे भेजा उन्होंने यहाँ पर एक चीज कही कि जो ये ग्यारह हजार दो सौ रुपए है, ठीक है, मैं एग्जैक्टली बता रहा हूँ, जो रिमेनिंग अमाउंट है इसका उन्होंने कहा कि टेन परसेंट उसने चैरिटी में दे दिया, फिर जो रिमेनिंग बचा उसकी उसने वॉच खरीद ली, फिर पूछा कि चैरिटी में कितना पैसा दिया, ऐसे क्वेश्चन बन रहा था, ठीक है। तो यार कोई प्रॉब्लम नहीं, बेसिक यही है, यहाँ से आप कैलकुलेशन को कितना भी घुमा फिरा सकते हो, ऑलमोस्ट ये टाइप यहाँ पर बना था, ठीक है। तो अभी मेरे पास केवल दो क्वेश्चन यहाँ पर आए, आप लोग मुझे बताओ कि ऐसा क्वेश्चन था, और केवल केवल कैलकुलेशन को स्टेप बाय स्टेप करना, थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। अगली वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं अदर क्वेश्चन के साथ। यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप इसको देख लो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लोगों पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आपको क्वेश्चन समझ में आया हो, पसंद आया हो। ऐसे और भी क्वेश्चन आएंगे। Thank you, have a good day.